Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी इंग्लिश की वर्कबुक के सॉल्यूशन, जिसमें हमने worksheet 18 तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया है। अगर किसी कारणवश कोई भी वीडियो मिस हो गया तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा हम गणित और विज्ञान के भी देख रहे हैं तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ स्टार्ट करेंगे worksheet 19, जिसमें हम समझेंगे प्रीपोजिशन। इससे पहले भी हमने प्रीपोजिशन अच्छे से समझने की कोशिश की है, एक बार फिर से हम यहाँ पर समझेंगे इस worksheet के थ्रू। फर्स्ट क्वेश्चन है, choose the appropriate sentence that explains the picture given below. Picture देखिए, देखिए ध्यान से इस पिक्चर को देखना है और इस पिक्चर के अकॉर्डिंग करेक्ट, अ, जो आपका सेंटेंस है उसे क्लिक करना है। तो देखिए ए है the monkey is at the tree. तो यहाँ पर कभी भी कोई चीज़ के ऊपर कोई चीज़ बैठी होती है या बैठा होता है या, आ, कोई ऊपर होती है तो एट का प्रयोग नहीं होता है। एट का प्रयोग होता है एट दी डोर, डोर पर कोई आया है, at the bus stand, bus stand पर कोई खड़ा है, तब एट का प्रयोग होता है। एट सिक्स ओ क्लॉक, टाइम से पहले एट का प्रयोग होता है, ठीक है। The monkey is over the tree. अब देखिए ओवर टच करते हुए तो ओवर तो आ ही नहीं सकता है। ओवर तो जैसे एरोप्लेन जा रहा है ऊपर से तो उसके लिए ओवर का यूज़ होता है। The monkey is on the tree, ये करेक्ट हो जाएगा। मंकी कहाँ पर बैठा है? पेड़ के ऊपर। The monkey is in the tree, tree के अंदर थोड़ी है, कोई घुसा हुआ थोड़ी है उसके बिल में। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी को करेक्ट कर देंगे, ऑप्शन सी यहाँ पर आपको लिख देना है। सेकंड है यहाँ पर देखिए डॉग है जो टेबल के नीचे है, कहाँ पर है? टेबल के नीचे सो रहा है। तो यहाँ पर के नीचे के लिए हो जाएगा अंडर प्रीपोजिशन का यूज, जो कि सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा आपका option B, the dog is sleeping under the table. तो ऑप्शन बी आपको लिख देना है। इसी तरह से एक जार है देखिए जिसमें, अ, क्या है, एक फिश तैर रही है अंदर पानी में। तो देखिए कि अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इनका भी यूज हो सकता था और इनसाइड का भी यूज हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए the fish is swimming inside the jar, jar के अंदर फिश तैर रही है, तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला है एक पिक, अ, एप्पल है जो बुक्स के ऊपर रखा गया है, टच करते हुए, तो यहाँ पर ऑन प्रीपोजिशन का यूज होता है। कभी भी कोई चीज़ टच करते हुए किसी चीज़ के ऊपर है तो ऑन का प्रीपोजिशन का यूज होता है। तो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा the apple is on the books, किताबों के ऊपर एप्पल है। तो ये डन होता है आपका worksheet 19 का सॉल्यूशन। अब देखेंगे हम इसी पार्ट में worksheet 20 का सॉल्यूशन, जिसमें हम देखेंगे वर्ब्स के बारे में पढ़ना। तो वर्ब्स तो आपको पता होना चाहिए, अ, दो टाइप की होती हैं, ठीक है, एक सकर्मक और एक अकर्मक। चलिए यहाँ पर ए और बी कॉलम में दे रखा है the pen is on the table, pen कहाँ पर है? टेबल के ऊपर। पेन कहाँ पर है? टेबल के ऊपर। The pens are on the table.
कहाँ पर है पेन? जो बहुत सारे पेन है वो टेबल के ऊपर हैं। चाइल्ड, चिल्ड्रन, यहाँ पर देखिए एक वचन बहुवचन दे रखा है यहाँ पर। The man has left, the man have left. क्योंकि यहाँ पर the man M E N है तो यानी बहुत सारे जब व्यक्ति होते हैं तो उनके लिए इस तरह का यूज़ किया जाता है बहुवचन के लिए, और हैव आ गया। ओके, तो अब देखिए, और सिंगुलर के साथ में ऐसे ई एस का यूज़ होता है, इसलिए द चाइल्ड लाइक्स है और चिल्ड्रन के साथ में लाइक का यूज़ करेंगे। तो as discuss above the subject is in each sentence under column A is singular and so the verb is singular. अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर आएगी। देखिए ऐसे ही इसका यूज़ हुआ है, इसका यूज़ हुआ है, हैज़ का यूज़ हुआ है। The subject in each sentence under column B is plural, so verb is plural. देखिए आर का यूज़ हुआ है, लाइक हो गया, इसी तरह से हैव का यूज़ हो गया। तो समझिएगा, जब हम सिंगुलर यूज़ करते हैं तो इसका यूज़ करते हैं, एम का यूज़ करते हैं आई के साथ में, ओके, और आर का यूज़ करते हैं प्लूरल के लिए। इसी तरह से वॉज वर में was singular, were plural, has have, has singular, have plural. इसी तरह से हो जाएगा। हैज़ हैव का देख लिया हमने। तो अब देखिए आगे देखते हैं some important points to be remember. तो कुछ आपको पॉइंट्स याद करने होते हैं इसके बारे में। Sometimes two subject represent one idea, in each case the verb is singular. अगर दो सब्जेक्ट मिलकर एक आइडिया दे रहे हैं ना तो भी वर्ब सिंगुलर आएगी। Slow and steady wins the race. धीरे और धैर्य से अगर हम काम लेते हैं तो हम रेस जीत सकते हैं। Dal baati and churma is delicious, are नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि ये तीनों एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, खाने को, ठीक है, वन आइडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इस डिलीशियस होगा, आर डिलीशियस नहीं होगा। If two singular noun are joined using and are preceded by each, every, each and every, verb is singular. और ईच एवरी से भी अगर रिलेट कर रहे हैं, हम दो सिंगुलर नाउन ईच एवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, ईच एंड एवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, तो भी आपकी जो वर्ब है वो सिंगुलर रहेगी। जैसे every man and woman in the village was terrified. प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक पुरुष और महिला क्या है, टेरिफाइड है विलेज में। ईच एंड एवरी बॉय, प्रत्येक बच्चा present in the class, is present in the class हो जाएगा। When two or more subjects are connected with or, nor, either, neither, they take a singular verb. Neither he nor I was mistaken. तो यहाँ पर ये चीज़ भी ध्यान रखनी है आपको कि अगर दो से ज़्यादा या दो सब्जेक्ट कनेक्ट हैं और, नॉर, आइदर, नाइदर, तो वो हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज़ करेंगे, ना कि प्लूरल वर्ब का। नाइदर ही नॉर आई, ना ही वह ना मैं मिस्टेक करता हूँ, ठीक है। अब एक्सरसाइज करेंगे हम। तो एक्सरसाइज को ध्यान से करना है ताकि आप इनके यूज़ अच्छे से समझ पाएँ।
तो सबसे पहले क्वेश्चन है, ten kilometres blank a long way to walk. Ten kilometres is a long way to walk. Ten kilometre एक बहुत ही लंबा रास्ता है चलने के लिए, ठीक है। ऐसे बोलते हैं ना, चम लंबा रास्ते हैं, ऐसे थोड़ी बोलते हैं। तो यहाँ पर देखिए अ लॉन्ग वे से पहले आ जाएगा इज़ का यूज़, तो यहाँ पर आपको लिख देना है is. Next, every shop and every restaurant, तो यहाँ पर देखिए यहाँ हो जाएगा वॉज क्लोज्ड। इसी तरह से वॉज लिख देंगे यहाँ पर आप, एवरी से स्टार्ट है ना। Twenty thousand rupees a large sum of money, twenty thousand rupees is a large of sum of money, तो यहाँ पर इज हो जाएगा। Bread and butter, bread and butter एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, is only, is his only breakfast. Bread and butter एक ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक ही डिश को, तो यहाँ पर इज हो जाएगा। The dacoit with his flowers was shoot dead, ठीक है, वॉज आ जाएगा। All the rice in this bag is of good quality, are नहीं होगा, इज होगा, is of good quality. प्रति जो रा-, राइस है इस बैग में वो बहुत ही गुड क्वालिटी का है। वन ऑफ these man, देखिए यहाँ पर वन ऑफ these man बहुवचन में आ गया man, one of these man, उनमें से एक व्यक्ति, उन सभी व्यक्तियों में से एक व्यक्ति comes her daily, here daily, तो यहाँ पर कम्स हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वन ऑफ these है, उनमें से, व्यक्तियों में से एक, ठीक है। Both Mary and Tom fond of music, तो यहाँ हो जाएगा both Mary and Tom is are, sorry यहाँ पर देखिए अब बोथ है, यहाँ पर आपको, आ, बिल्कुल भी, अ, घबराना नहीं है या आपको डिसमिस नहीं होना है। यहाँ पर देखिए बोथ मैरी एंड टॉम दोनों क्या है, फॉन्ड के प्र-, अ, म्यूजिक के प्रति फॉन्ड हैं, तो यहाँ पर देखिए आर आ जाएगा, both Mary and Tom are fond of music. Half of the cake already eaten, half of the cake is already eaten, यहाँ पर इज आ जाएगा, सिर्फ आर यहाँ पर आया है अभी तक। One of my friends decorated the room, मेरे फ्रेंड्स में से इनो इस रूम को डेकोरेट किया है, तो यहाँ पर हो जाएगा has, has decorated the room, ठीक है। तो इस तरह से आपको फिल करना होता है वर्ब्स को और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, इससे काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी अपने ग्रामर को परफेक्ट करने की। तो ये होता है worksheet 20 का सॉल्यूशन डन। यहाँ हमने देखा worksheet 20 और worksheet 19 के सॉल्यूशन। इसी तरह हम आगे के सॉल्यूशन भी देखेंगे, आगे की वर्कशीट के सॉल्यूशन और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखते रहेंगे। तो जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।